नमस्कार दोस्तों, sushant singh rajput की याद में sushant के फैंस लगभग महीने में एक बार ज़रूर कुछ ना कुछ कार्यक्रम का आयोजन करते हैं, चाहे वो प्रोटेस्ट हो, चाहे वो श्रद्धांजलि हो। और ये चीज़ें देश के लगभग हर शहर में होता है, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो कोलकाता हो, चाहे गुवाहाटी हो, चाहे हैदराबाद हो, इंदौर हो, मुंबई हो, हर शहर में sushant के फैंस हैं और वो अपने अंदाज में सेलिब्रेट करते हैं, याद करते हैं और हमेशा उनकी यादों में डूबे रहते हैं। एक साल नौ महीने के करीब हो चुके हैं इस घटना को। जून आने वाला है और चौदह जून कोई नहीं भूला है, क्योंकि चौदह जून एक ऐसी काली रात है जो कि sushant के फैंस याद करके भावुक हो जाते हैं। और आज फरवरी 25 या 26 है, जून आने में सिर्फ तीन चार महीने बाकी हैं। एक बड़ी तैयारी हो रही है पूरे देश में, पूरे देश के हर शहर में, विदेशों में भी, कि 14 जून दो साल पूरा होगा और 14 जून को इतना बड़ा आंदोलन हो कि देश के हर नागरिक को ये पता चल जाए, सत्ता को, पुलिस को, पक्ष को, विपक्ष को, कि sushant के फैंस शांत नहीं हुए हैं। उनके अंदर जैसे जैसे समय बीत रहा है जोश और बढ़ रहा है और वो इंसाफ की लड़ाई के लिए हर पल हमेशा तैयार हो रहे हैं। और मैं आज आपके साथ सिर्फ इतना ही अपील करूंगा, पुरानी बातों को भूलते हुए चौदह जून जो आने वाला है उसमें ऐसा एक आंदोलन खड़ा किया जाए जिससे कि देश का हर नागरिक ये समझ जाए कि sushant के फैंस में आज भी वो ताकत बची हुई है, आज भी वो इंसाफ की आवाज़ उठा रहे हैं। और इस बार चौदह जून को ऐसी बात हो, ऐसी ताकत दिखे कि कोई भी ये कहने से न चूके कि sushant आज भी सबके दिलों में बसते हैं, सबके दिलों में रहते हैं। और ये आवाज़ देश के हर शहर में होनी चाहिए। मैं जानता हूँ कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि मैं इस प्लेटफॉर्म पे नहीं बोलना चाहता, लेकिन इशारों में बोल देता हूँ कि आपस की चीज़ों को साइड रखते हुए और मजबूती के साथ हमें लड़ना चाहिए, क्योंकि हमने और आपने सबने मिल कर के इंसाफ की शुरुआत की है, इंसाफ की मांग की शुरुआत की है। शुरुआती दिनों को बिल्कुल नहीं भूलना है और उसे याद करते हुए इस इंसाफ की आवाज़ को मजबूत बनाना है। और चौदह जून का प्लान आज से ही करना चालू कर दीजिए। सब लोग आपस में बातचीत करिए और कुछ बड़ा करने का प्रयास करते हैं। जय हिंद, जय भारत।